असंख पापी पाप कर जाएं असंख कुड़े आर कुड़े फिरा हैं ऐसियां कूर्दियां गलां विच फस के अपना जीवन बेर्थ गवारें ते जिन्यां ने गुर्मत समझ लई जिन्यां ने पहलियां स्तारा पोडियां दी विचार नू अंदर वसा लिया और उस ते जीन दे तंग नू सिख लिया हुण ओ कुड़े आर नहीं रहना चांदे और कुड़े आर होके संसार तू जाना नहीं चांदे ओ सच्यार होन वाले पासे तो रपे हैं ओ संसार विच कूर दे राही फिर दे नहीं हैं असंख कुड़े आर कुड़े फिरा हैं ओ ऐसे कुड़े विच फिरना नहीं चांदे सत्गुर्पिता बड़ी रह्मत कर दे केंदेने असंख मलेच मलपक खाएं मलेच ओने जिड़े रब जीनु विसर गयने मलेच ओने जिड़े इर्खा दुएस विच फसेने मलेच ओने जिड़े मनुखता दे विच राम नु अल्ला नु नहीं देख देने मलेश ओ नहीं ने कि जिड़े साड़ी विचारता रहनों नहीं मंदे ओ दूसरी विचारता रहनों मंदें ते ओ मलेश ने ओ काफर ने ऐसी सोचनुवी सत्गुरु पाथशा बिसराम देंदेने स्टॉप ला देंदेने ऐसा सोचना भी नहीं कि मैं जो विचारता रहा ते चल रहे हैं मैं ही सुप्रीमा ऐसा नहीं है हर विचारता रहा आपने आपने समय विच अस्थान रख दी है लेकिन जो गुर्मत दी शबद गुरु दी विचारता रहा है उसी आपनी शैली है ते उस्ते विच जीवन लेण वास्ते आना है ते उसे ते तरीके न जीना पहेगा सत्यकुरु पिता के अंदे ने असंख मलेच मल पक्खा है असंख निंदक सिर करें पार बेहंत जीना दा अंती नहीं निंदक ने ओ समझ रहे हैं असी निंदा नहीं कर रहे लेकिन एक्शुल ओ निंदक ने ओ अपने सर्थे पार चाकरे ने ऐसी पापां दी पांड चाकरे ने हुण इना दी गिंती दा ब्यान नहीं कार सकदे इतनी निमर्ता दे कार विच गुर्णानक पाथशा आके कहने नानक नीच मैं इना दी गिंती दा क्सका मैं सद्गुरु जी तेरे गुणा नो लिख सकां तेरे अंत नो पा सकां मैं तेरे नीच समान हां कि मैं नानक नीच कहे विचार ऐसे विचार जी कवां कि मैं लिख दिते ने मैं पूरी तरह तेरे उस कुद्रत दा ब्यान कर दिता है बनाई होई काइनात दा ब्यान किरता या तेरा पूरन ब्यान कर दिता ऐसा नहीं है किनी निमरता सद्गुरु पाथशा सिखा रहे ने ते ऐसे मिठबोलडे साहिवदे असी सिख बनके वी असी क्रोधी हां ऐसे मिठबो लड़े साहिव दे सिकh बनके वी असी पाप कमा रहे हैं, कूड कमा रहे हैं असी कोडे बोल बोल रहे हैं उप कोडा बोलते जानदा नहीं, मिठबो लड़ा जी हर सजन स्वामी मेड़ा ऐसे गीत गान वाले वी मिठे ना होन सर्फ गान तक सीमत रहें मेरे सत्गुरु जी पाठ्षा के देने नानक नीच कहे विचार मेरे ते विचार वी विच्वी पूरन तौरते तेरे हुकमा दे ब्यान नू कर नहीं सकदा तेरे कुदरत नू नहीं लिक सकदा तेरे अंत नू नहीं पा सकदा वार्या ना जावाँ एक वार हजारा वारी तेरे तौ वारं तौ बार वी एक वार तेरे तौ वार्या नहीं जा सकदा कुदरत कवण कहा विचार वार्या ना जावाँ एक वार तेरी कुद्रत दा ब्यान भी नहीं कार सकदा तेरे कुद्रत दा बनाई हुई कुद्रत दा अंत भी नहीं पा सकदा हे कादर तेरा ब्यान करना ते मेरे तु वारे जाना ते मेरे तु बहुत वड़ी दूर दीकाल है क्योंकि मनू समझ आ गई जो तुद पावै साई पलिंकार जो तैनों चंगा लगदा है ओ मैंनों ही चंगा लगदा है ओ ही मैं जीना चांदा है जो तुद पावै साई पलिंकार तू सदा सलामत नरंकार तू आद साच है तू जुगाद साच है तू है पी साच है तो नानक खोसी पीस आच हैं है मेरे प्रीतम इस अठारवी पौरवी रही समझन दी कोशी किती मेरा गुर्णानक पिता कि इने निमरता दे कर विच आके तेरे दर्दा आपने आपनों पौरा बना रहा है ते मेरी कवर की एक से ख़दी की पाया है असी अठारवी पौरवी तक विचार चुके हैं कि इस मानने सच्यारा होना है ते समझना पहेगा राबजी दा निर्गुन ते सुरुगुन सुरूप असी सच्यारे होना है ते रब जी नू आद तूं सिस्टी दा मलक और सिस्टी दी शुरुवात तूं पहले उस्टी होन्द ते इस सिस्टी दे अंत तू बाद भी इस्टी होन्द नू कबूल ना पहेगा इस समझना पहेगा कि तरम दे ना ते जिड़े करम कांड तीर्था ते नान दा करम कांड वर्त रखन दा करम कांड रब जी नू पाउन दे बहाने जंतर मंतर रिधियां सिधियां प्रापत करंदा इना दा त्याग कीते बिना रब जी दे ग्यान नू पाना संभव ही नहीं है हाँ कुछ ताक्ता मिल सकदिया हन कुछ रिदिया सिदिया मिल सकदिया हन उस्ते विच रब जी नू प्रापत करन रब जी विच लीन होन दा साधन नहीं मिल सकदा एपनी संदर बड़े प्यारे तृरीक्य नल मेरे सथगुरु गुर्णारक पाठ्षा ने सथ समझाना कीता असंख कुद्रता दि गल कीती असंख सथगुरु पाठ्षा दे अकाल प्रख दे बनाये हुए जीवान तर्तियाँ दी गल कीती कुदरत थी लखता नू मिँ मनुख नहीं पासगडा, इसनू मन विच पसा लणा है देरी कादर थी बनाई होई कुदरत है, इसना भी अंत नहीं पासगडा, इसनू हिर्दे विच बसाना है इनना सार्यां दी दोड विच रब जी दे अंतनू पान दी दोड इचे रब जी नू जफी पान दे दोड इचे रब जी दी बनाई होई कैनात दे अंतनू पान दे दोड दे कारण असी निर्मल जीमन जीना पुल जान दे हां सत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त् पिर भी सत्गुरुपिता कांदेने, हे अकाल पुरक, हे वाहिगुरु, हे राम, हे अल्ला, हे खुदा, हे गौड, इस गालनों मनों समझना पैगा, कि पावे तुँ असंख है, उन्वी पौड़ी विच सत्गुरुपिता इसनों समझाना कर देने। असंख नाओं, असंख थाओं, असंख का तेरे नाम जिड़े अज संसार विच पर्चलत हन, जीवा देना, पहाड, नदी, हवा, जल, पाणी, ए सारे नाम मनुख ने दिते हन, रब जी नहीं नहीं दिते हन, और ए सत्गुरु ने ज्ञान देके नाम पैदा कीते हन। असंख नाओं, असंख थाओं, और एही अस्चर्जता है, अगम, अगम, अस्चर्ज, अस्चर्ज, अगम, अगम, असंख लो, जितने जीव, जितने शरीर, जितने ब्रह्मन सब तेरी लोदे ना जाल रहे हैं, तुझ तु बिना इना दी कल्पना ही नहीं कीती जा सकदी, सोच ही नहीं पैदा हो सकदी, सत्गुरु जी, गुर्नानक पिता, मेरे प्यारे प्रीत्म, इनी निवर्ता देकार विच आके सनु समझाना कर देने, इना वड्याई गानतु बाद, लिखनतु बाद वी, हे प्रीत्म, तेरे बारे नहीं लिखिया जा सकदा, जे मैं कवाँ जे असंख वी क्या है, ते इस सिर्ते पार टोन वर्गी ही गाल है, असंख कहें, सिर्पार होए, जिड़ा असंख कुदरत दिया गल्ला करके कह रहा है, कि राब जी दे गुण असंख हन, ओ वी सिर्ते पार टोन जो वाली गाल है, हुआ है, कि राब जी दे ओिए असंख जाए, कि राब ऑफी असंख और मुण जो जे जाुण आना, जो प्लिधा एक रिए, ते पूए जो ते उड़ा है, जीर पार टोन जो झाल है, ये झाल है, और मुण